फ्रेंज यह आप देख रहा हैं मैंने कुछ दिन पहले अपने घर के बनाए हुई एक लिक्विट फर्टिलाइजर को अपने सभी पौधों पे अपलाई किया अप्लाई मैं इनकी दो अपने उस लिक्विड फर्टिलाइजर की जो दो फीट थी मैं अपने पौधों को दे चुकी हूँ और यह उसके रिजल्ट्स आपके सामने हैं किसी चीज को यदि रिजल्ट के साथ आप लोगों को दिखाया जाया है या किसी को भी बताया जाय है तो वह जाधा effective होता है अपने growing season में किसी भी plant की यदि flowering plant है या fruiting plant है उसकी requirement अलग-अलग stages पह अलग-अलग होती है यह देखिए यह होया का प्लांट है रिसेंटली कम्यूनिटी पे मैंने इसे शेयर किया था तो फ्रेंट्स मैं हूं रितू और आप देख रहा है एबी सी और अगयनिक गार्डिनिंग उस फर्टिलाइजर को बनाना बहुत ही आसान है यह उसके रिजल्ट्स है रिजल्ट्स मुझे काफी अच्छे मि और जो मैंने कटिंग लगाई थी कटिंग भी उसे मैंने अपलाई किया तो उनकी रूटिंग अच्छे से हो गई तो फ्रेंट्स वह जो लिक्विट फर्टिलाइजर है आप घर पे बहुत आसानी से बना सकते हैं उसमें अलग-अलग प्रकार के न्यूट्रियंट्स जो प उसमें जादा होती है तो यह देखिए मैंने सकलेंट्स पर अब यह जब हम बात करते हैं यह फर्टिलाइजर आप हर पौधों पर अपलाई कर सकते हैं चाहे वह इंडोर हो या आउट्डोर हो चाहे आपके ऑर्नमेंटल जो या आपके सकलेंस हो या फ्रूटिंग हो या व इसलिए बैस्ट है कि आप इवनिंग के समय पर सूरज ढलने के बात करें तो मैं पहले आपको डिटेल्स बता दूं यह देखिए मैंने एक सेटप रेडी किया था यह कॉम्पोस्टिंग बिन है मेरा और कॉम्पोस्ट बिन मैंने बड़ा ही साधारण जुगाड़ो रूप से बनाया क्योंकि इसमें कुछ हमें एक्स्ट्रा कुछ पर्चेज करने की ज़रूरत नहीं है और यह घर के किचिन वेस्ट से बनता है तो मैंने करीबन तीन मैंने पहले से स्टार्ट किया था कॉम्पोस्टिंग कि 20 लिटर का ड्रम है नीचे मैंने टाप लगाया कोई होल नहीं किया है तो मैंने टाप लगाया है एक प्लास्टिक का नल जो आसानी से आपको बजार में मिल जाता है नल के ऊपर कम से कम 6 इंच जो है मैंने छोड़ दिया है खाली चोड़ा है और उसके ऊपर एक जाली लगाई है जाली को तार की मदद से टांग दिया है सबसे पहल में एक लियर kitchen waste और एक मूटी लेयर जितना आप kitchen डालते लेलाटा लाता जो हर देखना ड्यक्व करते और HC में आपको मेरे पास जनरली कमेंट्स आते हैं बहुत सारे क्वेरी आती किड़े आने लग गया तो बदबू होने लग गई मैं घूमने लग गया मैं खोलती हूं तो कीड़े बाहर निकलते तो देखिए इसमें ना तो आपको चीटियां देखेंगे ना आपको मैं गोड़ें किचिन वेस्ट और एक लेयर हम ब्राउन लेयर ऐसे डाल देते हैं तो धीरे धीरे लिक्विट जो निकलता है वो नीचे कलेक्ट हो जाता है उसे मैं एक यह टाइप की मदद से और एक बॉटल में 15 हर 15 दिन के अंतराल पर थोड़ा थोड़ा निकलता हूं से कलेक्ट करके रख लेती हूं यह जो लिक्विड है इसकी शेल्फ लाइफ काफी है आप एक साल तक उसे स्टोर कर सकते हैं और रेगुलर बेसे पर यदि आप गार्डन में इस्तिमाल करते हैं तो यह क्योंकि हम किचिन में फ्रूट्स हैं विजिटेबल्स हैं प्यास लैसन में सभी कोड़े नहीं लगेंगे तो यह आप डाल सकते बस वह डिकंपोस्ट थोड़ा सा लेट होती हम लोग खाते हैं इसलिए मैं कुछ नहीं डालती और यह हैं मेजरिंग कप यह पांच लिटर मैंने पानी ले रखा है पांच लिटर में आपको 100 ml मिक्स करना है तो यह हम देखि यह मॉशर काफी समय तक पॉट में रहता है तो जड़े इसलिए उसको दीरे दीरे करके इब्सौब करती रहती है सेम यही आपको foliar spray भी जो करना है वो evening में करना है अब क्योंकि इसमें प्यास लेसन के छिलके हैं इसलिए आपको foliar spray जब आप करेंगे तो इसमें पौदों में कीडे कम लगते हैं और इसमें sulfur की मातर प्यास में रहती प्यास के छिलकों में रहती है तो रूट्स में भी फंगस की प्रॉब्लम कम होती है और पत्तों में भी कीडे कम लगते हैं इसलिए आपको अलग से प्यास की छिलकों का फर्टिलाइजर बनाने की ज़रूरत नहीं है जब हम fruits खाते हैं ब नीटरीटिवध वैल्यू और बढ़ाना थोड़ा सा कहना चाहिए इसमें कुछ माइक्रो फ्लोर और आपको बढ़ाना है तो इसमें आप थोड़ा सा गुड़ा अड़ कर सकते हैं कि इसको आपने मिक्स करके रख दिया रात में थोड़ा सा एक चमच गुड़ा गोल के रख और सुबह फिर अपने प्लांट्स को सभी को आप फोलियर भी दीजिए और रूट्स पर भी दीजिए तो इससे होगा यह कि आपके प्लांट्स की धीरे-धीरे करके जो रिक्वायर्मेंट्स हैं वो फुल्फिल होती जाएंगी उनकी ग्रोथ अच्छी होती जाएंगी और आपको यहां एक पैसा भी कर्च नहीं करना विदाउट स्पेंडिंग पैनी आपको घर पे ही बना हुआ फर्टिलाइजर रिडी मिल रहा है सालों साल इस्तिमाल कीजिए ह उसके रिजल्ट्स हैं तो फ्रेंट्स मुझे अमीद है मेरा यह वीडियो आप लोगों को पसंद आएगा आपको हल्पुल साबित होगा अपने जो भी आपके एक्सपीरियंस हैं मुझे कमेंट्स में लिखकर बताएए जो भी क्वेरीज हैं आप मुझे कमेंट्स में झाल